राष्ट्रपति इस समय अपने अपने क्षेत्र में उल्लेखनीय काम करने वाले चौवन लोगों को पद्म पुरस्कार दे रही हैं। इनमें से तीन लोगों को पद्म विभूषण, चार को पद्म भूषण और सैंतालीस को पद्मश्री से सम्मानित किया जा रहा है। पद्म विभूषण पाने वालों में Zakir Hussain भी हैं, जबकि आज पद्म भूषण पाने वाले जिन चार लोगों को सम्मानित किया जा रहा है उनमें से एक नाम कुमार मंगलम बिरला का भी है। पद्म विभूषण से सम्मानित Zakir Hussain और पद्मश्री से सम्मानित तुलाराम उप्रेती समारोह में उपस्थित नहीं रहेंगे। Zakir Hussain तो मशहूर तबला वादक हैं ही और तुलाराम उप्रेती अट्ठानवे साल के सिक्किम से हैं, जो 80 वर्ष से ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं। बहरहाल इन तमाम पुरस्कारों पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी अखिलेश शर्मा मौजूद हैं और ये सीधे दृश्य हम देख सकते हैं राष्ट्रपति भवन से जो हमारे साथ स्क्रीन में है। अखिलेश, तो आज फिर एक वो दिन जिस दिन पद्म सम्मान दिए जा रहे हैं और खास लोगों को ये सम्मानित किया जा रहा है जिन्होंने अपना कार्य क्षेत्र में उल्लेखनीय काम किया है।
पुरस्कारों की महत्ता को, इनकी अहमियत को दर्शाती है।
बिल्कुल, आप तस्वीरों में देख सकती हैं एसएम कृष्णा जो कि पूर्व विदेश मंत्री हैं, कुमार मंगलम बिरला प्रमुख उद्योगपति, उन्हें भी आज वो आप बता दें कि बिरला परिवार में चौथे व्यक्ति हैं जिन्हें पद्म सम्मान मिल रहा है।
अलग अलग क्षेत्रों में वर्षों तक साधना, तपस्या।
इसके अलावा समाज के ऐसे अनेकों गुमनाम नायक जिनके योगदान के बारे में चर्चाएँ कम होती हैं, उन्हें भी सरकार पद्म सम्मान से सम्मानित कर रही है। और ये जो पहला आज समारोह हो रहा है इसमें चौवन नाम थे जिनको कि आज पद्म सम्मान देना है, लेकिन दो जिनका आपने नाम का जिक्र किया, उस्ताद Zakir Hussain, वो किसी कारणवश आज उपस्थित नहीं हो पा रहे हैं। इसके साथ साथ तुलाराम उप्रेती जिन्हें कि पद्म सम्मान दिया गया, पद्मश्री दिया गया है, वो भी इसमें उपस्थित नहीं हो पा रहे। तो आज कुल बावन लोगों को पद्म सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। आपको बताएँ कि 25 जनवरी को गणतंत्र दिवस के पहले जो सूची आई थी पद्म सम्मानों की, 106 नाम उसमें थे और आज ये पहला सम्मान समारोह हो रहा है जिसमें कि बावन लोगों को पद्म सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहाँ पर तमाम जो केंद्रीय मंत्री हैं वो इस समारोह में हिस्सा लेने के लिए उपस्थित हैं। ये राष्ट्रपति भवन में जो अशोका हॉल है वहाँ से सीधा ये तस्वीर आपको दिखाई दे रही है जिसमें कि सभी गणमान्य व्यक्ति यहाँ पर पहुँच गए हैं। इसके अलावा जिन्हें आज सम्मानित किया जा रहा है वे भी वहाँ पर उपस्थित हैं।
बिल्कुल अखिलेश, ये नाम तो सूची तो पहले ही आ गई थी, लेकिन आज ये वो दिन होता है जब ये सम्मानों का वितरण हो रहा होता है और ये सभी गणमान्य व्यक्ति यहाँ पर पहुँचे होते हैं, तो अपने आप में हालांकि कहा जा रहा था छह बजे कार्यक्रम शुरू हो जाएगा, उपस्थित सब लोग हैं, शायद राष्ट्रपति जी।
राष्ट्रपति आ गई हैं।
माननीय राष्ट्रपति महोदया, आपकी आज्ञा हो तो आज Padma पुरस्कार 2023 के इस अलंकरण समारोह की कार्यवाही आरंभ की जाए। Thank you. Padma Padma Vibhushan professor Balkrishna Doshi मरणोपरांत उनकी पौत्री सुश्री खुशनू पंत की हूफ वास्तुकला।
तो निधि, ये सबसे पहला नाम प्रोफेसर बालकृष्ण दोषी का, पंचानवे वर्ष के थे, अहमदाबाद के रहने वाले थे और ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है, देश के और विदेश के प्रमुख वास्तुकारों में से एक हैं। और दुर्भाग्य की बात यह है कि जो घोषणा हुई उनके नाम की, उससे कुछ ही दिनों पहले उनका निधन हुआ था। और आपको पता है कि कई महत्वपूर्ण इमारतें हैं जिनकी रचना प्रोफेसर बालकृष्ण दोषी ने की थी और ये मशहूर इमारतें हैं जिनको कि देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। और इसके साथ साथ इन्होंने कई जो इनकी ख़ास बात थी डिज़ाइन की, वो ये थी कि बहुत ही सिंपल होती थी, इको फ्रेंडली होती थी और करीब छः दशक तक इन्होंने देश विदेश में कई महत्वपूर्ण इमारतों की जो है वास्तुकारी की थी।
श्री सोमनहल्ली मल्लाई कृष्ण लोक कार्य।
अब दूसरा नाम है एसएम कृष्णा का, ये भी किसी परिचय के मोहताज नहीं है, इन्हें भी Padma विभूषण से सम्मानित किया जा रहा है, कर्नाटक से हैं और अभी बीजेपी में वो शामिल हो चुके हैं। यूपीए के वक्त में वो विदेश मंत्री थे और आप जानती हैं कि कर्नाटक में अगले एक दो महीने में ही चुनाव भी होने जा रहे हैं विधानसभा के, तो उस दृष्टि से भी ये काफ़ी दिलचस्प नाम इनका था एसएम कृष्णा का।
बिल्कुल अखिलेश, क्योंकि एसएम कृष्णा कांग्रेस के तब ज़माने में मुख्यमंत्री रहे थे और आपने जिस तरह से बताया बीजेपी में भी आ गए थे, तो कर्नाटक के चुनावों के मद्देनज़र, विधानसभा चुनावों के मद्देनज़र और जिस समुदाय से आते हैं काफ़ी अहम है।
इन्हें भी निश्चित तौर पर कर्नाटक के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, विदेश मंत्री भी वो जिम्मेदारी संभाल चुके हैं और कुछ ही साल पहले ये कांग्रेस छोड़ करके बीजेपी में आए हैं, तो इस लिहाज से जो वहाँ के जातिगत समीकरण होते हैं उनको भी साधने का प्रयास बीजेपी कर रही है और एक बड़ा संदेश दे रही है, क्योंकि जो राजनीति में आपका इतना बड़ा करियर हो, मुख्यमंत्री रहें, विदेश मंत्री रहें, तो जाहिर सी बात है कि एक पद्म सम्मान तो सरकार की ओर से बनता ही है और इसीलिए Padma विभूषण से इन्हें सम्मानित किया गया है।
हाँ जी,
Padma भूषण श्री कुमार मंगलम बिरला।
मशहूर उद्योगपति हैं कुमार मंगलम बिरला और जिनका बताया था मैंने कि ये चौथा अवार्ड है इनके परिवार में पद्म सम्मान जो कि बिरला परिवार को मिला है। इन्हें Padma भूषण से सम्मानित किया जा रहा है। पचपन वर्ष के हैं और आदित्य बिरला ग्रुप के अध्यक्ष हैं।
श्रीमती सुमन कल्याणपुर, कला गायन।
सुमन सुमन कल्याणपुर हैं जो कि महाराष्ट्र से आती हैं और गायिका हैं बहुत मशहूर, और करीब सात दशक से ग्यारह भाषाओं में अलग अलग इन्होंने गायन किया है। इन्हें Padma भूषण से सम्मानित किया गया।
जानकारी दी वो गलत थी और ये आप बिल्कुल जी जी जी
सुमन कल्याणपुर हैं, कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र से इनको Padma भूषण का सम्मान दिया जा रहा है।
जी जी जी
पिचासी वर्ष की हैं सुमन कल्याणपुर और गायिका हैं, मशहूर गायिका हैं और करीब सात दशक से ग्यारह भाषाओं में इनके गीत हम सुनते आ रहे हैं।
जी।
प्रोफेसर कपिल कपूर, साहित्य एवं शिक्षा।
और प्रोफेसर कपिल कपूर ये दिल्ली से हैं। इन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में योगदान के लिए पद्म भूषण से सम्मानित किया जा रहा है। कपिल कपूर साहब बयासी वर्ष के हैं और जैसा मैंने कहा है कि साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में इनका योगदान है और ये कई मशहूर पुस्तकों के लिए मशहूर हैं, जिसमें कि इंडियन ग्रामेटिकल थ्योरीज और मॉडल्स, उनके ऊपर इन्होंने कई पुस्तकें लिखी हैं।
श्री कमलेश डी पटेल, अध्यात्म।
कमलेश डी पटेल पैंसठ वर्ष के हैं, हैदराबाद से आते हैं और ये रामचंद्र मिशन उसके अध्यक्ष हैं। रामचंद्र मिशन जो है वो कई कार्यक्रम चलाता है, समाज की सेवा करते हैं और हार्टफुलनेस मूवमेंट उसके ये स्पिरिचुअल लीडर भी हैं। श्री रामचंद्र मिशन जो है उसके अध्यक्ष हैं। इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया।
पद्मश्री श्रीमती जोधाइयाबाई बैगा, चित्रकला।
पद्मश्री सम्मानों की अब सूची शुरू हो गई है। मध्य प्रदेश से आ रही हैं श्रीमती जोधिया बाई बैगा और इन्हें कला के क्षेत्र में, चित्रकारी के क्षेत्र में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। ये मशहूर बैगा पेंटर हैं, उमरिया, मध्य प्रदेश में उमरिया से आती हैं और जो पारंपरिक आदिवासी संस्कृति है उसको दर्शाती हैं अपनी चित्रकारी के माध्यम से। बहुत ही साधारण परिवार से आती हैं और इन्हें पद्म सम्मान देना जाहिर सी बात है कि जो हमारे समाज के ऐसे गुमनाम लोग हैं जिन्हें कोई सम्मान नहीं मिला, जिनके योगदान की कहीं चर्चा नहीं होती है, इन पद्म सम्मानों के ज़रिए ऐसे लोगों को एक बड़ा पटल दिया जा रहा है, उनके योगदान को माना जा रहा है भारत सरकार के द्वारा।
श्रीमती उषा बारले, कला लोक गायन।
ये निधि बहुत ही दिलचस्प नाम है, आपको बता दूं मैं, उषा बारले जी का, और पंडवानी गाती हैं, छत्तीसगढ़ से आती हैं और पंडवानी की मशहूर गायिका ये हैं, दुर्ग की रहने वाली हैं और अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय कई मंचों पर इन्होंने अपने पंडवानी गायन से सबका दिल जीता है। इन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है।
डॉक्टर संकुरात्री चंद्रशेखर, समाज सेवा।
हम्म। तो आंध्र प्रदेश से आते हैं डॉक्टर संकरथरी चंद्रशेखर और इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया जा रहा है। ये सामाजिक कार्य के लिए इनके योगदान जो इनका है उसे सराहते हुए ये पद्म सम्मान देने का फैसला सरकार की ओर से किया गया है।
श्री रामन चेरुवायल, कृषि।
अखिलेश, तो बावन लोग हैं जिनको आज ये दिया जाना है सम्मान। इसमें शायद मुलायम सिंह यादव का भी नाम, रवीना टंडन का भी नाम है। मुलायम जी नहीं रहे और ये अपने आप में काफ़ी कार्यक्रम लंबा चलेगा। जी।
देखिए, 106 लोगों को पद्म सम्मान दिए देने का फैसला किया गया था, जिसमें कि आपने जैसा बताया मुलायम सिंह यादव जी का भी नाम है, मरणोपरांत उन्हें पद्म सम्मान दिया जा रहा है, रवीना टंडन का भी नाम है। तो इसमें होता क्या कि एक साथ चूंकि सबकी उपलब्धता नहीं होती है, इसलिए टुकड़े टुकड़े में एक कार्यक्रम किया जाता है।
अच्छा,
आज जो ये कार्यक्रम हो रहा है इसमें चौवन लोगों का नाम था, बावन लोग इसमें आज अपना पद्म सम्मान लेने के लिए उपस्थित थे और इसके बाद आने वाले दिनों में भी इस तरह से बाकी लोगों को ये सम्मान दिया जाएगा।
श्री भानुभाई चुनीलाल चितारा।
चलिए, आप जुटे हमारे साथ यहाँ पर, हमने इन का, इस कार्यक्रम को दिखाया।